नमस्कार कैपिटल टीवी उत्तर प्रदेश देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ सबा शाहिच्छे उत्तर प्रदेश निकाय चुनावों में बीजेपी का पर्चम लहरा रहा है प्रागराज की नगर निगम पर भी बीजेपी की बंपर जीत हुई है इससे पहले भी यहाँ पर बीजेपी की मेयर थी लेकिन इस बार हालात कुछ और थे प्रागराज नगर निगम के अधिकतर वाडो पर बीजेपी का जंडा लहरा रहा है बीजेपी के गनेश के सरवानी जीत गए हैं इस बार मुद्दे गायब हो गए थे लोगों से बाचीत की गई तो उन्होंने कहा कि बीजेपी है तो विकास तो हो ही जाएगा मगर सबसे बड़ा नासूर हमारे प्रागराज से चला गया देखिए एर रिपोर्ट विधायक राजुपाल हत्याकान के मुख्य गवा उमेश पाल की हत्या हुई इलजाम आया अतीक एन फैमली पर फिर क्या था सीम योगी का सक्त आदेश था कि दोशियों को बक्षा नहीं जाना चाहिए यूपी पुलिस ने एक के बाद एक अपराधियों का एंकाउंटर किया इस हत्याकान का प्रमुख किरदार था अतीक का शेर यानि उसका बेटा असद असद मौके से फरार हो गया पुलिस खोशती रही लेकिन नहीं मिला इसके बाद छहासी के पास उसका इंकाउंटर हो गया प्रयागराज के लोगों के लिए असत का इंकाउंटर बहुत बड़ी बात थी क्योंकि उन्होंने अपनी आखो से अतीक फैमली का अत्याचार देखा और सहा है वहीं सीयम योगी नगर निगम में अपने प्रत्याशी के लिए वोट मांगने प्रयागराज पहुँचे थी यहां उन्होंने अपने अंदाज और इशारों से कह दिया था कि प्रयागराज न्याय करता है सीयम योगी ने रामचरित मानस की चौपाई भी पढ़ी थी उन्होंने कहा था कर्म प्रधान विश्वराची राखा जो जस करही सो तस पल चाखा यानि कि जो जैसा करता है वैसा फल उसको मिलता है सीयम योगी ने कहा था कि यह प्रयागराज की धर्ती है यह त्याचार बरदाश्त नहीं करती वो न्याय करती है जिन लोगों ने न्याय किया था उनका न्याय प्रक्रीती ने कर दिया सीम योगी की हर बात पर प्रयागराज की जंता नारे बाजी कर रही थी अब जब वहाँ चुनाओ हुआ तो वोटर्स ने बीजेपी को जोली में भर कर वोट भी दिया है 15 एपरिल देर शाम तक सब कुछ समान्य चल रहा था अतीक एहमद और अश्रफ एहमद का मेडिकल कराने पुलिस अस्पतार लेकर आई थी जैसे ही पुलिस कड़ी सुरक्षा में उसको लेकर पहुँची तब ही तीन लड़कों ने ताबर तोर गोली वारी की इसमें अतीक और अश्रफ की मौके पर ही हत्या हो गए इसके बाद प्रयागराज में सनाटा पसर गया था जिसने भी ये खबर सुनी वो सन रह गया खबर तो एक माफिया पराधी के मौत की थी मगर खौफ इतना था कि लोग इस बारे में चर्चा ही नहीं करना चाहते थी प्रयागराज का बाहु बली अतीक की हत्या हो गई थी फिलहाल के लिए इतना ही बाकि तमाम बरी खबरों के लिए देखते रहें कैपिटल टीवी उत्तर प्रदेश नमस्कार